अप देखने हैं को बॉलरा कि इस वंडिव और कलोंियों हैं इस बख़न चाहप मेंच भीदांप सवाधγ छेत्र में तेकिए ये सभी को मालूम है कि दिल्ली की जनता के लिए किसने कितना कुछ किया है पहले भी दिल्ली में भाजपा की सरकार रही है, कॉंग्रेश की सरकार रही है सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक जनता को बना कर काम किया गया है आम आदमी पार्टी के सरकार जब दिल्ले में आई फरवरी 2015 में उसके एकदम बाद पूरी तैयारी करके और नवंबर 2015 में केंद्र सरकार को परस्ताव भेजा आज भाजपा वहावाई लूटना चाह रही है लेकिन दिल्ली के जन्ता जानती है प्रस्ताव केंद सरकार के भेजने के बाद 2015 से लेकर और आज 2019 हो गया 2019 जुलाई में करीब साड़े तीन पौने चार वर्स बाद उन्होंने उस पे कुछ सुझाव मांगे अगर भाजपा को दिल्ली के जनता की इतनी चिंता थी तो प्रस्ताव भेजने के बाद इंबिडियेट उसको जो है सुझाव मांगने थे और बहुत जल्दी ये काम होता तो जनता को ज़्यादा सुविधाई मिल पाती अलांकि डिल्ली सरकार ने अनौत्राइज कलॉनियों में सीवर का काम हो बिजली का काम हो पानी का काम हो सडकों का नालियों का सीसी टीवी किसी काम में महला क्लिनिक्स स्कूल किसी काम में कमी नहीं छोड़ी लेकिन जितनी ये देर हुई है ये भाजपा की वज़े से हुई है 2015 में प्रस्ताव भेजा और 2019 में आप सुझाओ मांगते हैं चार साल की देरी भाजपा के कारण हुई जिस दिन सुझाओ मांगे जुलाई में उसके साथ दिन के अंदर-अंदर मुख्यमंत्री जी ने जैसा कहा था कि हमें जब पूछा जायागा एक सब्ता के अंदर जवाब देंगे एक सब्ता के अंदर हमारी सरकार ने मुख्यमंत्री जी ने वो सारी फॉर्मल्टी पूरी करी सारी प्रकेरिया पूरी करी और तब जाकर आज स्टेज पे पहुंचे हैं लेकिन मैं फिर भी सभी का धन्यवाद करूंगा जिसमें इसने प्रियास किया है क्योंकि यह दिल्ली की अनौथ्राइज कलॉनी की जनता का हक था जो उन्हें बहुत पहले मिलना चाहिए देखिए जी मैं आपको एक चीज कह सकता हूं जैसे हमारे पास जब प्रस्ताव आया जो हमसे फॉर्वल्टी पूछी की पूरा करने के लिए कहा गया हमने साथ दिन के अंदर पूरी कर जो एक आनधित कोलोनियों का मैटर चल रहा है इसके नोंने खंडन किया है और जो भा आप देखें हैं खवर एंडी टीवी इसता हर खवर से